शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।
सिटी में कुछ दिनों में ही कोविड 19 के मरीजों की तेजी से बढ़ती संख्या चिंताजनक हो गई है। जब से लॉकडाउन में प्रशासन द्वारा शिथिलता प्रदान की गई, तब से लेकर अब तक शहर में कोरोना संक्रमण का आंकड़ा बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। इस बात को ध्यान में रखते हुए मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे ने सिटी में फिर से लॉकडाउन करने की चेतावनी दी है।
लॉकडाउन शिथिल होने के बाद शुरू हुए मिशन बिगिन अगेन के तहत नागरिकों को दैनिक व्यवहार करने की छूट दी गई, लेकिन इसके कुछ दिशा निर्देश का पालन करना अनिवार्य है। नागरिकों द्वारा उसका पालन नहीं किया जा रहा है। मरीजों की बढ़ती संख्या ने यह बात साबित कर दी। अगर ऐसे ही हालात आगे भी जारी रहे तो सिटी में दोबारा संपूर्ण लॉकडाउन लागू करने का निर्णय लेना पड़ सकता है। यह चेतावनी मनपा आयुक्त मुंडे ने दी है। उन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से नागरिकों से संवाद साधा और यह चेतावनी दी। 2000 के ऊपर हुए पॉजिटिव। आयुक्त ने कहा कि सिटी में पहला कोरोना पॉजिटिव 11 मार्च को मिला था। 11 जुलाई तक चार महीने में यह संख्या 2000 के ऊपर हो गई। सरकार ने 1 जून से लॉकडाउन में छूट देनी शुरू की। महज इन डेढ़ महीनों में ही पॉजिटिव की संख्या में तेजी से बढ़ोतरी हुई। मिशन बिगिन अगेन में नागरिकों ने कोविड 19 के संक्रमण के संदर्भ में जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, उसका घोर उल्लंघन सिटी में किया जा रहा है। निजी व सरकारी कार्यालयों में 15 व्यक्ति या फिर 15 फीसदी कर्मचारियों में से जो जो अधिक हो उतने ही कर्मचारियों को काम पर बुलाने की छूट दी थी, लेकिन इसका भी उल्लंघन हो रहा है। दुकानें शुरू करने के नियम है, लेकिन पालन नहीं हो रहा। ऑड इवन का पालन नहीं किया जा रहा। दुकान के खुलने व बंद होने के समय निर्धारित है, लेकिन कोई भी पालन करता हुआ नजर नहीं आ रहा है, जिसके चलते सिटी में फिर से लॉकडाउन हो सकता है। मनपा आयुक्त तुकाराम मुंडे ने दी चेतावनी। nagpur के सिविल कॉर्पोरेशन से कैमरा पर्सन सुभाष के साथ संजय मीरे, INBCN News, nagpur.
आइए समाचारों में वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं इस ब्रेक के बाद।